तुम्हारे 95% नहीं आएंगे। पता है क्यों? क्योंकि तुम वही गलतियां कर रहे हो जो इस मोमेंट पे एट दिस पीक टाइम तुम्हें नहीं करनी है। और इस वीडियो को एक मोटिवेशनल वीडियो मत समझना, ये वीडियो मोटिवेशनल वीडियो बिल्कुल भी नहीं है। इसमें मैं तुम्हें यह नहीं बोल रहा हूं कि उठ के दौड़ने लगो, पढ़ने लगो, क्योंकि जिसको नहीं पढ़ना है वो नहीं पढ़ेगा, वो एंड मोमेंट तक प्रोक्रेस्टिनेट करेगा, और जिसको पढ़ना है ना वो अभी भी जिंदा हो सकता है। तो इसको एक मोटिवेशन वीडियो तो बिल्कुल भी मत समझना, क्योंकि मोटिवेशन वाले जोन से हम लोग बहुत ऊपर आ चुके हैं। आज इस वीडियो में मैं वो पांच से छह चीजें डिस्कस करने जा रहा हूं जो मुझे लगता है कि एट दिस पॉइंट अगर तुम कर रहे हो तो you should stop right now, क्योंकि ये तुम्हारे आगे चल के जो भी तुम्हारी प्रिपरेशन, जो भी तुम्हारा मेहनत होगा दो महीने का, वो पूरी तरह से बर्बाद कर सकता है at the moment of exam. तो इसलिए इसको बिल्कुल ध्यान से सुनना। एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। एक बच्चा था जो कि बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर कर रहा था, बहुत कुछ पढ़ रहा था, ठीक है, बट रियलिटी ये थी कि वो उसी जोन से या फिर उसी तरीके से पढ़ रहा था जो उसको लग रहा था कि हाँ ये सही हो सकता है। His main objective was completing the syllabus, solving the most questions, but when the date of exam came, जब उसे एग्जाम में बैठना था, अचानक से क्या होता है कि उससे कोई भी चीजें सॉल्व नहीं हो रही होती है। और यही दिक्कतें आती हैं जब आप इन कुछ पॉइंट्स का ध्यान नहीं रखते हो, क्योंकि मैंने इन सभी पॉइंट्स को नोट करके रखा था क्योंकि मुझे आपसे डिस्कस करना था। सबसे पहली बात मेरी जो होने वाली है, सबसे पहली प्रॉब्लम की, वो होने वाली है प्री बोर्ड्स। तुम लोग सोच रहे हो भैया प्री बोर्ड्स एक प्रॉब्लम कैसे हो सकता है। ज्यादातर स्कूल्स में प्री बोर्ड्स जो है उसके डेट शीट मिल चुके हैं, कई जगह हो चुके हैं, कई जगह होने बाकी हैं। और अगर तुम्हारे नहीं हुए हैं या होने बाकी है, पांच से दस दिन बाद प्री बोर्ड्स है। मेरे को पता है कि तुम अपना पूरा दिमाग प्री बोर्ड्स की तरफ लगा चुके हो। जो तुम अपने एक स्ट्रक्चरल पढ़ाई कर रहे थे बोर्ड्स के लिए कुछ दिनों से, तुम स्ट्रक्चरल वे में पढ़ रहे थे, वो पूरा का पूरा जो तुम्हारा स्ट्रक्चरल वे था बोर्ड्स में पढ़ने का, तुमने उसको तुरंत ब्रेक कर दिया क्योंकि प्री बोर्ड्स का एग्जाम काफी नजदीक है और तुम उसको अप्रोच करने जा रहे हो। एक चीज मैं तुमको कहता हूं, प्री बोर्ड्स का मार्क्स ना कहीं जुटता है, प्री बोर्ड्स की मार्क्स की ना कोई इंपॉर्टेंस है। बट अगर तुम ये चीज दिमाग में लेके चल रहे हो कि मेरे को प्री बोर्ड्स में स्कोर करके ये दिखाना है कि हाँ ठीक है मैं ओके हूं, तो एक चीज बता देता हूं भाई, प्री बोर्ड्स में चाहे तुम हंड्रेड परसेंट भी क्यों ना लाओ, स्कूल वाले सत्तर ही देंगे क्योंकि तुम्हारा मोटो उनको डाउन करना है। वो डाउन करेंगे तभी तुम और भी ज्यादा मेहनत करोगे और बचे कुछ दिन में और भी ज्यादा अच्छा कर लोगे। बट अगर तुमने भैया अभी तक कुछ पढ़ा ही नहीं और जल्दबाजी में तुम वही चैप्टर कंप्लीट कर रहे हो जो तुमको प्री बोर्ड में करना और वापस आके फिर वही पढ़ने वाले हो, तो ये बेवकूफी है at this point. Second problem मेरे को डिस्कस करना था और वो ये है कि आप लोगों में से काफी लोग हैं जिन्होंने अभी तक स्टार्ट नहीं करा है। मैं ये बात जानता हूं, तुमने अगर स्टार्ट नहीं करा है तो मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनना। क्लास टेंथ के लिए मैंने एक प्रॉपर playlist बनाई है जिसमें मैंने सब के सब सब्जेक्ट, चाहे इंग्लिश हो, हिंदी हो, मैथ हो, साइंस हो, एसएसटी हो, सब के सब सब्जेक्ट को एक एक वीडियो में कराया है। यानी पूरा फिजिक्स एक वीडियो में, पूरा केमिस्ट्री एक वीडियो में और एक एक घंटे की वीडियो है वो।
ठीक है, तो तुम्हारा टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। तो उस playlist का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं। और class 12th वाले हमारे जितने भी बच्चे बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे, आपके लिए और class 10th वालों के लिए, दोनों के लिए पहले तो हमने Roadmap बनाया है, लेकिन class 12th वालों के लिए हम लोग सब्जेक्ट वाइज Roadmap के साथ चल रहे हैं। Physics का हमने अपलोड कर दिया, केमिस्ट्री मैथ्स भी अपलोड कर देंगे। अगर आप नीचे में दबा के हमें कमेंट करें तो जरूर कर देंगे। तो आप वहां से उसके हेल्प लेके, Roadmap की हेल्प लेके और सब्जेक्ट वाइज strategy की हेल्प लेके अपनी स्टार्टिंग कर सकते हो, अगर आपने अभी तक कुछ स्टार्ट नहीं करा है तो भी। तो अब बात करते हैं जेई की। आप लोगों में से जितने भी लोग जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो, जेई को अप्रोच कर रहे हो, बिल्कुल ध्यान से मेरी बात सुनना अगले एक मिनट के लिए। मुझे पता है कि at this time you are so messed up कि भैया boards को संभाले कि जेई को संभाले, और boards को तो तुम खुद से संभाल भी सकते हो, बट जेई को तुम सेल्फ स्टडी के थ्रू से अगर लेके जाना चाहो तो एक पीरियोडिकल पढ़ाई हो नहीं पाएगी, boards भी कवर अप हो नहीं पाएगा। राइट now अभी के टाइम पे अभी तक का सबसे बड़ा ऑफर चल रहा है, और वो ये है कि PEDIANS10 कोड यूज करके तुमको 60% तक ऑफ मिल रहा है ऑन अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन, जिससे कि तुम अपनी जेई की प्रिपरेशन यार पीरियोडिक वे में किसी भी बैच को ज्वाइन करके कर सकते हो। अगर तुम्हें लगता है कि अनअकैडमी में हर बैच के लिए अलग से आपको पेमेंट करना पड़ेगा तो नहीं। अगर आपका तीन महीने का भी सब्सक्रिप्शन है तो उस तीन महीने के सब्सक्रिप्शन से भी आप अनअकैडमी के सारे बैचेस का एक्सेस कर सकते हो। और हां, एट दिस टाइम जो भी बच्चा जेई की प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहता है, मैं उसको बस एक ही चीज रिकमेंड करूंगा मेरे भाई, please go with iconic subscription, क्योंकि at this time you need a mentor और लाइव डाउट सॉल्विंग फैसिलिटी, जिसमें कि तुम्हारी डाउट सॉल्विंग होगी, तुम्हारे लिए मेंटर असाइन होंगे जो कि तुम्हें प्लानर्स बना के दे रहे होंगे, तुम्हें कैसे चीजों को पढ़ना है वो बना के दे रहे होंगे। और इनफैक्ट अगर 12 मंथ प्लस का तुम्हारा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन होता है तो तुम्हारे घर पे मटेरियल्स भी पहुंचाए जाएंगे, जो मटेरियल्स टॉप नॉच क्वालिटी के हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, फटाफट जाओ, परचेज करो और अपनी जेई की प्रिपरेशन कोई भी क्रैश कोर्स बैच के साथ अभी से स्टार्ट कर दो। मैं गारंटी लेता हूं कुछ ऐसे बहुत ही प्रीमियम बैचेस चल रहे हैं, जैसे ऑल स्टार बैच और भी बहुत सारे बैच हैं, जिसके थ्रू तुम लोग अपनी प्रिपरेशन को बहुत ही आराम से कर सकते हो, ठीक है, बिना किसी टेंशन के। और तुम्हें उसमें कुछ प्लानिंग नहीं करनी है, सारी प्लानिंग उधर से आएगी, ठीक है। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, फटाफट अपनी जेई की जर्नी स्टार्ट कर दो। Now let's come to the main point. मेरे को इस पॉइंट को बहुत ही मेनली बात करना था, मैंने ये चीज बहुत सारे वीडियोस में ऑलरेडी बोल दी है, बट मेरे को इस पॉइंट को जेन्युइनली यहां पर मेंशन करना चाह रहा हूं, तो इसलिए बिल्कुल ध्यान से सुनना। I know that you all are using reference books. मेरे को पता है कि तुम लोगों में से टेंथ वाले एस चांद उठा के पढ़ रहे हो, तुम लोगों में से ट्वेल्थ वाले जो हो वो दुनिया भर का गेस पेपर लेके पढ़ रहे हो या फिर क्वेश्चन बैंक लेके पढ़ रहे हो। मैं एक चीज तुमको समझाता हूं रियलिटी, ठीक है। थ्योरेटिकल अप्रोच से अगर तुमको कंसेप्चुअल क्वेश्चन एग्जाम में बनाने हैं जिसमें तुमको ज्यादा से ज्यादा स्कोर करना है, तो एक छोटा सा डेटा मैं तुमको देता हूं। अराउंड अगर किसी एक सब्जेक्टिव पेपर की बात करें तो उसमें around around thirty to twenty to thirty percent paper सिर्फ एक्टिविटीज बेस्ड है। उसके अलावा आप लोगों का जो मेन पेपर होगा वो कंसेप्चुअल रहेगा, यानी the more you are into the concept, तुमको चीजें कैसे हो रही हैं, किसी भी टॉपिक के पीछे का कंसेप्ट पता है, मैकेनिज्म पता है, प्रॉपर्टीज पता है, और क्वेश्चन किसी भी तरह से अगर घुमा के दे भी दिया जाता है तो तुम्हारे पास एक बहुत बड़ा अप्रोच रहेगा कि तुम्हारे पास कंसेप्चुअल नॉलेज हो। तो अगर इस बार के लिए मैक्सिमम आपको स्कोर करना है, प्लीज स्टिक टू एनसीईआरटी। मैंने ये चीज कम से कम अभी तक 50 बार बोली है। देखो, मैं दूसरों की तरह मेरे को मत समझना कि भैया यहां पर आएंगे कुछ टिप्स देंगे चल जाएंगे। रियलिटी यही है कि भाई मेरे को तुम लोगों को लेके जाना है उस मार्क तक। आज से जुड़ रहे हो तो आज से तुमको लेके जाना है उस मार्क तक, उस 95% वाले मार्क तक। इसलिए वही चीजें सही बताऊंगा और रिकमेंड करूंगा जो तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट होगी। एनसीईआरटीज आर मस्ट, एनसीईआरटीज के एक्टिविटीज जरूर करो और इन टेक्स्ट क्वेश्चन एक्सरसाइज और एग्जाम्पल के क्वेश्चन जरूर करो। मैं इतना गारंटी लेता हूं कि you can easily solve 60% of the question paper just with the help of NCERT activities, in text, example and exercise only. Last चीज पे आते हैं, तुम बोर्ड्स के लिए यार क्वेश्चंस गलत बना रहे हो। और मेरे को ये चीज इसलिए मेंशन करनी पड़ रही है क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो जो है काफी तरह के, मतलब वो लोग नंबर ऑफ क्वेश्चंस पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं। देखो यार, मैं ये मानता हूं कि अगर आप एक पैटर्न का 100 क्वेश्चन बनाओ या फिर आप 5 पैटर्न के 10 क्वेश्चन बनाओ, 5 पैटर्न के 10 क्वेश्चन ज्यादा अच्छे हैं। यानी अगर आप 5 पैटर्न के 10 क्वेश्चन बना रहे हो तो टोटल 50 क्वेश्चंस हो जाते हैं, ठीक है। और अगर आप एक पैटर्न के 100 क्वेश्चन बनाते हो उस पैटर्न में परफेक्शन लेने के लिए तो टोटल 100 क्वेश्चन हो जाते हैं, जिसमें कि आपको उस पैटर्न में तो आ जाएगा। लेकिन एक चीज, एक ये लेके चलो कि मान लो तुमने किसी एक एरिया पे बहुत फोकस किया है क्वेश्चंस पे, बाकी पे तुम नहीं कर पाते हो because you have less time right now, सही बात बोल रहा हूं। तो अगर तुम बाकी पे फोकस नहीं कर पाते हो तो उसके वजह से यह हो जाएगा यार, जो कि मैं गारंटी ले सकता हूं कि तुम लोग इस चक्रव्यूह में फंस के रह जाओगे। जब एग्जाम का मोमेंट आएगा तो कुछ ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा जो कि तुमसे नहीं सॉल्व होगा या फिर उस जोन को तुमने कवर अप नहीं किया हो। तो प्लीज अभी अगर क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं तो एनसीईआरटी के इन टेक्स्ट एक्सरसाइज एग्जांपल तो मैंने बोला ही, लेकिन उसके साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ, topic wise previous year question लगाओ, जरूर से जरूर लगाओ, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से तुमको एक अंदाजा हो जाएगा कि तुमको क्वेश्चंस किस प्रकार के करने हैं। उसमें तुम्हारे पास बहुत सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चन मिल जाएंगे। और 2019 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करना गाइस, 2019 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर करना, बिकॉज उससे तुमको एक बहुत अच्छा आइडिया हो जाएगा कि तुमको इस साल का पेपर कैसा आएगा, क्योंकि बहुत हद तक रिलेटेबल था कुछ कुछ सब्जेक्ट में, जैसे फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, तो एक अच्छा आइडिया हो जाएगा। In chemistry if you stick with NCERT good to go, in physics if you stick with NCERT good to go, but maths के लिए तुम्हारे पास एक बड़ा अप्रोच होना इंपॉर्टेंट है और किसी भी अदर सब्जेक्ट के लिए एक बड़ा अप्रोच होना इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चंस में please don't run behind number of questions, but run behind the quality of question and the types of question.
जितने प्रकार के क्वेश्चन करोगे उतना अच्छा परफेक्शन आएगा और ज्यादा से ज्यादा स्कोर होगा, क्योंकि ऑफकोर्स ही बात है that you have in depth knowledge, because तुम एनसीईआरटी से स्ट्रिक्ट हो और सही लेक्चर से पढ़ रहे हो, नोट्स अच्छे बना रहे हो, बट उसके साथ साथ तुम्हारे पास उतने सारे क्वेश्चन का एक डेटा बन जाएगा, उतने सारे क्वेश्चन का एक एक्सपीरियंस बन जाएगा कि तुमको कोई दिक्कतें नहीं आएंगी। तो यही था मेरे तरफ से कुछ ऐसे टिप्स जिसको कि अभी से भी अगर तुम ध्यान में रख लेते हो, अगर तुमने अभी तक नहीं रखा था और अभी से रख लेते हो, तो वो जो 95% वाला मार्क है ना, वो अभी भी अचीवेबल है, even if you start now, just keeping these things in your mind, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना। और हाँ, लास्ट में बताता हूं, मैंने एक बुक लिखी थी जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल सकता है, आप वो बुक परचेज कर सकते हो यार। वो एक strategy बुक है जो कि हर बच्चे की लाइफ में स्टडी की जो strategy है उसको 2 टाइम्स डबल कर सकती है, तुम्हारी स्कोरिंग बढ़ा सकती है। तो एक बार उसको जरूर ट्राई देना, 49 रुपीज की है बस, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। Bye bye, take care, peace, जय हिंद, वंदे मातरम।